अस्सलाम वालेकुम and hi everyone, welcome back to my channel Saiba boutique. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Three Layered Triangular Niqab और इसको आप Maryam khimar भी बोल सकते हैं। तो ये बहुत ही कंफर्टेबल होता है कैरी करने में और इजी बिल्कुल है वेयर करने में और ये Full coverage Niqab है, आप देख सकते हैं वीडियो में। तो मैंने इस वीडियो में इस नकाब को दो डिफरेंट मेथड से, दो डिफरेंट तरीके से मैंने सिलना बताया है और मैंने इसका ट्यूटोरियल भी दिया है। तो आपको जो भी अच्छा लगे आप उस वाले नकाब को आप बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको पेपर पे इस फैब्रिक की एग्जैक्ट लेंथ और विड्थ बताऊँगी हमें कितना फैब्रिक लेना है, ठीक है। और फैब्रिक हमें जॉर्जेट या शिफॉन फैब्रिक यूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पे जॉर्जेट फैब्रिक यूज़ किया है। ये देखिए फैब्रिक हमारे बिल्कुल इस तरीके से होनी चाहिए। तो टोटल फैब्रिक मैंने यहाँ पे दो मीटर लिया है, ठीक है। और विड्थ है मेरी फैब्रिक की, फैब्रिक की अरज है मेरी सिक्सटी इंच। तो आप वैसा फैब्रिक ले लीजिए जिसकी अरज सिक्सटी इंच हो। तो मैंने यहाँ पे दो मीटर फैब्रिक ले लिया है साठ इंच अरज के, ये देखिए। और अब हमें क्या करना है, अब हम एक कॉर्नर से अपने फैब्रिक को पकड़ लेंगे और इसको ट्रायंगुलर वे में सेट कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। और उसके बाद आप कट कर लीजिए। तो बस हमें स्क्वायर फैब्रिक चाहिए। आपको अगर है तो आपका जितना भी विड्थ है फैब्रिक का तो उतना आप करके आप स्क्वायर फैब्रिक निकाल सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे कट करने के बाद ये मेरा स्क्वायर फैब्रिक मिला जिसकी साइड्स है सिक्सटी इंच, ठीक है। तो ये हमारा स्क्वायर फैब्रिक कट हो गया। अब ये जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक है उससे मैं नोज़ पीस बनाऊंगी, ठीक है। ये हमारा नोज़ पीस के लिए फैब्रिक है, ये देखिए। तो अब मैं जो नोज़ पीस वाला फैब्रिक है उसको साइड साइड कर लूँगी। और अब हम क्या करेंगे, वो जो हमारा स्क्वायर फैब्रिक है उसको डबल फोल्ड करके चारों साइड पे हमें स्टिचेस लगा लेना है। ये देखिए, तो मैं आपको फैब्रिक पे स्टिचेस लगा कर बताऊंगी। तो उससे पहले हमें क्या करना है, जो हमारा कोरी आता है फैब्रिक का, उस कोरी को आप रिमूव कर लीजिएगा, ठीक है। जो हमारा लंबाई की तरफ कोरी रहेगा दो साइड पे, उसको आप रिमूव कर लीजिएगा। तो मैंने रिमूव कर लिया है। और उसके बाद आप सिंपली उसको डबल फोल्ड करके चारों साइड पे आप स्टिचेस लगा लीजिए।
तो इस तरीके से हमें अपने ऑल साइड्स पे स्टिचेस लगा लेना है। तो मैंने एक साइड पे लगा लिया और मैं अपने तीनों साइड पे लगा कर कंप्लीट कर लूँगी। वीडियो लॉन्ग हो जाएगा इसलिए मैं इसको नहीं बताऊँगी। तो आप इंटरलॉक भी कर सकते हैं और डबल फोल्ड करके स्टिचेस भी कर सकते हैं। मैंने डबल फोल्ड करके स्टिचेस कर लिया पूरे में। तो अब मैं आपको ये छोटे से स्क्वायर फैब्रिक पे बताऊंगी। तो आप इमेजिन कर लीजिए कि ये आपका फैब्रिक सिक्सटी इंच वाला स्क्वायर फैब्रिक है और मैंने इसमें भी डबल फोल्ड करके स्टिचेस लगा लिया और ये हमारा राइट पोर्शन है फैब्रिक का, ठीक है। तो मैंने इसको भी चारों तरफ बिल्कुल डबल फोल्ड करके स्टिचेस लगा लिया ताकि आपको समझने में कन्वीनियंस हो। और ये हमारा नोज़ पीस है। अच्छा, मैं इस वीडियो में आपको नोज़ पीस की कटिंग और स्टिचिंग नहीं बताऊंगी क्योंकि मैंने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में नोज़ पीस की कटिंग और स्टिचिंग वीडियो डाली है, तो मैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से विज़िट कर लीजिएगा। तो ये मेरा नोज़ पीस है। अब हम इसको अपने स्क्वायर फैब्रिक पे सेट करेंगे। तो सेट कैसे करना आप देख लीजिए। तो उसके लिए हमारा जो स्क्वायर फैब्रिक है उसको राइट साइड रखना है, ठीक है, अपनी तरफ राइट साइड रखना है। और ये हमारा पहला मेथड है स्टिच करने का, जैसा कि आपको पिक्चर में दिख रहा है। तो उसके बाद हमें क्या करना है, कॉर्नर से इसको होल्ड करके आपको ट्रायंगुलर वे में सेट कर लीजिए और मिडिल में आयरन से प्रेस कर लीजिए, ठीक है। और आप जब फैब्रिक को ओपन कीजिएगा तो आपको एक प्रेस्ड सी लाइन विजिबल होगी, बिल्कुल इस तरीके से। तो आप इसको प्रेस कर लीजिए और इसको फोल्ड कर लीजिए और वापस से एक फोल्ड कर लीजिए और उसके बाद आप सेंटर पॉइंट मार्क कर लीजिए स्क्वायर फैब्रिक पे और उसको खोल लीजिए। तो ये हमारा सेंटर मार्क पॉइंट है, ठीक है। और ये हमारा विजिबल लाइन है, इस पे हम अपने नोज़ पीस को अटैच करेंगे। तो नोज़ पीस के हेड स्ट्रिप को भी आप डबल फोल्ड कर लीजिए और डबल फोल्ड करके भी उस पर भी आपको सेंटर पॉइंट मार्क कर लेना है। ये देखिए, सेंटर पॉइंट आप नोज़ पीस पे भी मार्क कर लीजिए। तो अब हम अपने नोज़ पीस को और स्क्वायर वाला जो हमारा पीस था उस दोनों का सेंटर पॉइंट मैच करते हुए हम एक दूसरे को रख देंगे, ठीक है, बिल्कुल इस तरीके से लाइन पे।
और उल्टा होना चाहिए, स्क्वायर फैब्रिक आपका उल्टी तरफ होनी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आप इसको पिन से सिक्योर कर लीजिए, ये देखिए, और स्टिचेस कर लीजिए। तो हमें स्टिचेस बस हमारा जो नोज़ पीस का जो लेयर स्टार्ट होता है वहाँ से लेके नोज़ पीस के एंड लेयर तक हमें बस स्टिचेस लगाना है। पूरे हेड स्ट्रिप पे स्टिचेस नहीं लगाना है। जितना भी आपका फेस कवर का लेयर है स्टार्टिंग टू एंड है उतना आप स्टिचेस लगा लीजिए अपने हेड स्ट्रिप पे। तो ये हमारा लग चुका है और ये हमारा नोज़ पीस स्क्वायर फैब्रिक पे अटैच हो चुका है। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से मैंने अटैच कर लिया है। तो चलिए हम इसको वेयर करना बताते हैं। तो ये मेरा बैक पोर्शन है, ठीक है। तो आप बस नोज़ पीस की तरफ से अपने हेड स्ट्रिप को आप टाई कर लीजिए बैक में, ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से, और लेयर को फ्लिप कीजिए, ये देखिए, और वापस से आप दूसरे लेयर को भी फ्लिप कीजिए। तो ये हमारा नोज़ पीस है और ये हमारा बैक लेयर है नकाब का। तो यही हमारा पहला मेथड है, पहला तरीका है स्टिच करने का। अगर ये आपको अच्छा लगे नकाब का डिज़ाइन तो आप इस तरीके से भी बना सकती हैं। और दूसरा तरीका इसको वेयर करने का कुछ इस तरीके से कि आप नोज़ पीस को खोल कर और नो लेयर के ऊपर आपको हेड स्ट्रिप को टाई कर लेना है, ये देखिए। तो ये दूसरा तरीका, इस तरीके से हम इसको वेयर कर सकते हैं। अब दूसरा मेथड स्टिचिंग का, जो भी आपको पसंद आए वो आप बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने अपने फैब्रिक को राइट साइड रखा है और उसके बाद मैंने इसको वापस से ट्रायंगुलर वे में हम इसको एक कॉर्नर से पकड़ के दूसरे कॉर्नर तक हमें ट्रायंगुलर वे में सेट कर लेना है। लेकिन इस बार हमें क्या करना है, इस बार हमें अपने फैब्रिक को लिफ्ट करना, ऊपर की तरफ हमें अपने फैब्रिक को बिल्कुल इस तरीके से सेट कर देना है, ठीक है। तो हमें कितना लिफ्ट करना है वो देख लीजिए। तो हमें नीचे से 23 इंच फैब्रिक को लिफ्ट कर देना है। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी इंस्टाग्राम आईडी दी हुई है। और उसके बाद आयरन से प्रेस कर लीजिए, ये देखिए। तो मैंने 23 इंच लिफ्ट करके आयरन से प्रेस कर लिया। और ये हमारा शॉर्टर लेयर है नकाब का और ये हमारा लॉन्गर लेयर है नकाब का। और आप इसको वापस से एक फोल्ड कर लीजिए और सेंटर पॉइंट मार्क कर लीजिए स्क्वायर फैब्रिक पे, ये देखिए। तो ये हमारा सेंटर पॉइंट है। अब आप इसको खोल लीजिए।
और खोलने के बाद जो हमारा शॉर्टर लेयर पे जो हमारा विजिबल लाइन है, प्रेस्ड लाइन, उस पर हम अपने नोज़ पीस को अटैच कर लेंगे। तो उसके लिए वापस से आप अपने नो, नोज़ पीस को फोल्ड करके और उस पर सेंटर मार्क लगा लीजिए, मेरा ऑलरेडी लगा हुआ था। और उसके बाद आप स्क्वायर फैब्रिक और नोज़ पीस दोनों के सेंटर पॉइंट को मार्क करते हुए और पिन से अटैच कर दीजिए, ठीक है। और उसके बाद आप वापस से जहाँ तक हमारा नोज़ पीस का स्टार्टिंग है वहाँ से स्टार्टिंग टू एंड आप सिलाई लगा लीजिए। तो मैंने यहाँ पे दो मेथड से इसको स्टिच करना बताया, आपको जो भी मेथड अच्छा लगे आप उस मेथड से आप अपने अपने नकाब को रेडी कर सकती हैं, स्टिच कर सकती हैं। तो ये देखिए कैसा ये बनकर तैयार हुआ है। तो वापस से ये हमारा बैक लेयर्स है, ठीक है, ये हमारा नोज़ पीस है, ठीक है, ये हमारा लेयर से ऊपर नीचे है, ठीक है। इस बार पिछले बार हमारा ओवरलैप था बिल्कुल। तो आप वापस से आप अपने हेड स्ट्रिप को बैक पे टाई कर लीजिए। यहाँ पे मेरा Three Layered Niqab सिलकर तैयार हो चुका है दो अलग-अलग तरीके से। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक शेयर कीजिए और अपने फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।